Good morning all dear student, if you are new to this channel then subscribe and press the bell icon. अब देखेंगे कि अध्याय वन hamare aspas ke padharth O M R paper पर आधारित MCQ question कैसे आपके एग्जाम में पूछा जाएगा, तो इसी पर आज हम चर्चा करें और आज का सेट लेके आए हुए हैं। तो ध्यान से देखें कि क्वेश्चन किस तरह से पूछा जा रहा है। आप देख रहे हैं फर्स्ट क्वेश्चन आपके पास है कि निम्न में से कौन पदार्थ हैं। आपके पास है निम्न में से कौन पदार्थ हैं। आप देख रहे हैं आपके पास ऑप्शन कैसा कैसा दिखाई दे रहा है, ध्यान से देखें। शीत है, स्नेह है, वायु है और घृणा है। तो आप बता सकते हैं कि इसका सही ऑप्शन क्या होगा, सही आंसर क्या है। तो ये रहा आपका सही आंसर, वायु इज करेक्ट आंसर। आइए चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन दिया है कि गैसों में विसरण का एक उदाहरण है। उदाहरण कौन सा है, आपके पास ऑप्शन भी दिखाई दे रहा है, ध्यान से देख सकते हैं। इत्र के सुगंध का हवा में फैलना, स्याही के पूरे पानी में फैलना, और देख रहे हैं यहाँ पर आपका क्या है कि कॉपर सल्फेट के क्रिस्टल को पानी में डालना, इनमें से कोई नहीं। तो बता सकते हैं कि सही आंसर क्या होगा। तो सही आंसर ये रहा आपका, इत्र के सुगंध का हवा में फैलना। ऐसे ही क्वेश्चन आपको परीक्षा में देखने को मिलेगा, इसलिए ध्यान आप अच्छी तरह से वीडियो को अंत तक देखें। क्वेश्चन थ्री नंबर है कि गैस का द्रव्य में परिवर्तन कहलाता है, क्या कहलाता है? गैसीकरण, ऊर्ध्वपातन, संघनन या जमना। तो सही आंसर क्या होगा? ये रहा आपका सही आंसर, संघनन इज राइट आंसर। चलिए फोर्थ नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, निम्न में किसका घनत्व सबसे अधिक होता है? ठोस का होता है, द्रव का या गैस का या प्लाज्मा का? तो सही आंसर है आपका ठोस इज राइट आंसर। पांच नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, किस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा अधिकतम होती है? तो ठोस है, द्रव है, गैस है, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन को आपको चुनना है। सही ऑप्शन जल्दी से बता सकते हैं कि आपका ऑप्शन क्या होगा। तो ये रहा आपका answer, gas is right answer. यानी किस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा अधिकतम होती है, तो गैस रूप में अणुओं की ऊर्जा अधिक होती है। आइए चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स को हम ध्यान से देख रहे हैं, किस अवस्था में अणुओं की ऊर्जा सबसे कम होती है? तो ऑप्शन है ठोस, द्रव, गैस, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन को बताइए क्या होगा, ठोस इज राइट आंसर। तो ध्यान रहे ये सब क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण है। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन का हम अध्ययन कर रहे हैं। सेवन नंबर क्वेश्चन को आप देख रहे हैं, पदार्थ की किस अवस्था में अंतरागुणक बल प्रबलतम होता है? तो ऑप्शन देखिए ठोस, द्रव, गैस, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन आपका ठोस इज राइट आंसर। चलिए क्वेश्चन नंबर आठ को देख रहे हैं, निम्न में किसमें कणों की अधिकतम गति होती है? तो ऑप्शन आपके पास दिखाई दे रहा है ठोस, द्रव, गैस, इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन क्या होगा, जल्दी से आप बता सकते हैं, जल्दी से कमेंट कीजिए। ये रहा आपका answer, gas is right answer. आइए चलिए देखते हैं नाइन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, जल का क्वथनांक है। जल का क्वथनांक क्या होगा?
जीरो डिग्री सेंटीग्रेड या एक सौ डिग्री सेल्सियस या दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस या तीन सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। तो आपको सही ऑप्शन को बताना है, सही ऑप्शन क्या होगा जल्दी से बताइए। तो ये रहा आपका आंसर सही, एक सौ degree Celsius is right answer. चलिए टेंथ नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, शुद्ध जल का क्वथनांक कितना होता है? एक सौ तिहत्तर केल्विन होता है, दो सौ तिहत्तर केल्विन होता है, तीन सौ तिहत्तर केल्विन होता है या इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन को चुनना है, सही ऑप्शन आपका होगा तीन सौ तिहत्तर डिग्री, तीन सौ तिहत्तर केल्विन इज राइट आंसर. अब ग्यारह नंबर क्वेश्चन को आप देख रहे हैं कि बर्फ का गलनांक होता है, तो बर्फ का गलनांक कितना होता है? जीरो डिग्री सेंटीग्रेड या दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस या जीरो डिग्री सेल्सियस या दो सौ तिहत्तर केल्विन या तीन सौ तिहत्तर केल्विन। तो सही ऑप्शन को आपको बताना है, सही ऑप्शन को बताइए। तो सही आंसर आप देखेंगे जीरो डिग्री सेल्सियस या दो सौ तिहत्तर केल्विन इज राइट आंसर. आइए चलिए क्वेश्चन नंबर बारह नंबर को देख रहे हैं, तीन सौ केल्विन तापक्रम बराबर हैं, किसके बराबर हैं? आपके पास चार ऑप्शन दिखाई दे रहा है, सत्ताईस डिग्री सेल्सियस, पच्चीस डिग्री सेल्सियस या दो सौ डिग्री सेल्सियस या दो सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस। तो सही ऑप्शन आपका क्या होगा जल्दी से बताइए। ये परीक्षा के दृष्टिकोण से काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, तो जल्दी से बताएंगे आंसर क्या होगा। तो ये रहा आपका आंसर दो सौ अंठानवे केल्विन इज राइट आंसर. आइए चलिए देखते हैं क्वेश्चन नंबर चौदह में आते हैं और क्या कह रहा है कि तीन सौ तिहत्तर डिग्री सेल्सियस तापक्रम बराबर है, किसके बराबर होता है, आपको ये बताना है। तो देख रहे हैं आपके पास क्या है, एक सौ पाँच छियालीस केल्विन या छः सौ छियालीस केल्विन, दो सौ तिहत्तर केल्विन या एक सौ केल्विन। तो सही ऑप्शन आपको चुनना है, क्या होगा? तो ये रहा आपका आंसर छः सौ छियालीस केल्विन इज राइट आंसर. आइए चलिए देखते हैं पंद्रह नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि गर्म भोजन या इत्र की गंध दूर तक किस कारण से फैल जाता है। ये आपके चैप्टर नंबर वन से लिए हैं, ये class 9th से ये जुड़ी हुई MCQ क्वेश्चन है। आपके फर्स्ट टर्मिनल एग्जाम में ऐसे ही क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन का आंसर क्या होगा कि गर्म भोजन या इत्र की गंध दूर तक किस कारण से फैल जाती है। तो आंसर क्या होगा देख रहे हैं, विसरण, संगलन, वापन या द्रवण। तो देखा सही आंसर आपका विसरण इज राइट आंसर. सोलह नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं कि जीरो डिग्री सेल्सियस पर जल की भौतिक अवस्था क्या होगी। आपको बताना है कि विलयन होगा, तरल होगा, गैस होगा या ठोस होगा। तो आंसर आपका क्या होगा, आंसर ठोस इज राइट आंसर. अध्याय दो का क्वेश्चन को आप देख रहे हैं, अब ये अध्याय दो से है, ध्यान से देखें कि क्या hamare aspas ke padharth शुद्ध हैं, इसके बारे में हम क्वेश्चन लेके आए हैं। तो देख रहे हैं निम्न में कौन शुद्ध पदार्थ है, दूध, रक्त, जल, मिश्र धातु। तो सही आंसर क्या होगा बता सकते हैं, जल इज राइट आंसर. दो नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, निम्न में कौन अशुद्ध पदार्थ है, आपको बताना है कि सोडियम, वायु, हाइड्रोजन, अमोनिया। तो सही आंसर क्या होगा जल्दी से बता सकते हैं, गैस कीजिए सही से आंसर आपका वाई इज राइट आंसर. चलिए तीन नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, निम्न में कौन मिश्रण है, चांदी, हाइड्रोजन, जल, वायु। तो आप बता सकते हैं ये आपके पास चार ऑप्शन है, सही ऑप्शन को चुनना है, ऑप्शन आपका सही है वायु इज राइट आंसर. आइए क्वेश्चन नंबर फोर्थ को देख रहे हैं कि निम्न में कौन समांगी मिश्रण है? वायु, सोडा जल, मिट्टी, लकड़ी। तो सही ऑप्शन को बताना है, सही आंसर आपका होगा सोडा जल इज राइट आंसर। अब पाँच नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं कि निम्न में कौन विषमांगी मिश्रण है, तो बता सकते हैं आंसर क्या होगा? सिरका, सोडा जल, बर्फ या वायु। तो आपको सही ऑप्शन को बताना है, सही ऑप्शन क्या होगा? ये रहा आपका सही आंसर, वायु is correct answer. Six number question को देख रहे हैं, निम्न में कौन विषमांगी मिश्रण का उदाहरण है? तो चीनी प्लस जल, साधारण नमक प्लस जल, फिटकरी प्लस जल और मिट्टी प्लस जल। तो अब बता सकते हैं मिट्टी तेल प्लस जल है, तो आंसर क्या होगा? मिट्टी तेल प्लस जल। मिट्टी तेल को हम किरासन जिसको कहते हैं घासलेट भी कहा जाता है। आइए सात नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं कि समांगी मिश्रण कहा जाता है किसको कहा जाता है? निलंबन को कहा जाता है, विलयन को कहा जाता है या कोलाइड को कहा जाता है या इनमें से कोई नहीं। तो सही ऑप्शन क्या होगा देखें, सही ऑप्शन विलयन इज राइट आंसर। चलिए एट नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, निम्न में कौन विलयन है? वायु, सोडा जल, दूध, इनमें से कोई नहीं। तो आपको सही ऑप्शन को चुनना है, सही ऑप्शन आपका क्या हो सकता है? तो ये रहा आपका सही ऑप्शन को देख रहे हैं, सोडा जल is right answer. Question number nine को देख रहे हैं, निम्न मिश्रणों में से विलयन की पहचान करें, मिट्टी, समुद्री जल, कोयला, वायु। तो सही ऑप्शन को बताएंगे, सही ऑप्शन आपका क्या होगा? समुद्री जल इज राइट आंसर। दस नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, ध्यान से देखें, इनमें से कौन उपधातु है? सोना है, चांदी है, सोडियम है, जर्मेनियम है। तो बताएंगे सही ऑप्शन क्या होगा? ये रहा सही answer, germanium is right answer. आइए चलिए क्वेश्चन ग्यारह नंबर को देख रहे हैं, सोरे की जल में विलेयता 20 डिग्री सेल्सियस पर इकतीस दशमलव पाँच है, तो इस ताप पर 10 ग्राम जल में कितना सोरा घुलाया जाए कि विलयन संतृप्त बन जाए? तो ये रहा आपका ऑप्शन, सही ऑप्शन आपका होगा तीन point one five gram is right answer. बारह नंबर क्वेश्चन को देख रहे हैं, निम्न में कौन निलंबन है? कोका कोला, सोडा जल, धुआं, गोंद। तो ये रहा आपका सही आंसर, धुआं इज राइट आंसर. बच्चों आप देखें क्वेश्चन को हम लेके आए थे सोलह क्वेश्चन, उसके बाद नाइन क्वेश्चन लेके आए, और ये वीडियो आपको कैसा लगा वीडियो को पाते ही आप कमेंट करें, क्या इस तरह से और क्वेश्चन आपको चाहिए तो यथाशीघ्र कमेंट करें। आपसे मेरा रिक्वेस्ट है, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो अभी सब्सक्राइब कर सकते हैं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि सभी बच्चे अपने एग्जाम की प्रिपरेशन बनाए रखें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching my video.